लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्टरा चैनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें जिन्दके खुबसूरत है अरे हाती किधर जा रहा है अहीं किने जूटके मा अपने बच्चों के लिए खाना लेके जा रही है अगर चूटी मा मर जाएगी तो उसके बच्चें तो भूकर मर जाएगे ना इसके अमक्र जाने दोसा अरे देखो तो पहें एक जबीला गया कि इसमें रोने की क्या बात है जमीला मैं हूँ ना तुम्हारे पास अगर चूटी मा मर जाती तो चूटी के बच्के क्या खाते ये बाल्यों के साथ कब क्या आप अपने हूँ चूटे छूटे सपने हो अपने हो छोटे छोटे सपने हो, सपने वो अपने हो, तो यारो क्या बात है दिल में कुझाला हो, खुद को संभाला हो, तो यारो क्या बात है यही जीना है, यही जीना है, यही जीने की सूरत है कि इस गानेवाली के बारे में क्या हुआ जी हां जनाब उसका गाना तो दिल्ली टीव सेंटर में रिकॉड किया गया था हमने खोज लगाई ये वहां पे वो काम नहीं करता है एक पास समझ लो दो तिन के महलत में देता हूं ठूड़ो उसका भई ये को नहीं तो तुम सब का अगे तब तक जब तक जमीला के होटो पर हसी न आजाए जाओ जी कि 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 अ कि अ चोटे चोटे सपने हो सपने वो अपने हो चोटे चोटे सपने हो सपने वो अपने हो तो यारो क्या बात है दिल में पुजाला हो, खुद को संभाला हो, तो यारो क्या बात है यही जीना है, यही जीना है, यही जीने की सुरत है जिन्दगी खुबसूरत है, जिन्दगी खुबसूरत है छोटे छोटे सपने हो, सपने वो अपने हो, तो यारो क्या बात है सुख अपना जो बाट दो, जाके पलट आता है दुख का दुख हम क्यों करें, बाटे घट जाता है सुख अपना जो बाट दो, जाके पलट आता है दुख का दुख हम क्यों करें, बाटे घट जाता है ओए खुश्यों को बाट गम की किसे जरूरत है जिन्दगी खुबसूरत है छोटे छोटे सपने हों सपने वो अपने हों तो यारो क्या बात है नील गगन की ओट में प्यासा है हर कोई चांद सितारे सूरज इंसां सबको गिला है कोई नील गगन की ओट में प्यासा है हर कोई चांद सितारे सूरज इंसां सबको गिला है कोई वे सब अधूरे हैं सबकी कोई जरूरत है जिन्दगी खुबसूरत है छोटे छोटे सपने हो सपने वो अपने हो तो यारो क्या बात है कट जाता है जीवन कडवी मीठी बातों से सहर तो एक दिन होनी है क्यों डरता है रातों से बस होसले की जरूरत है जिन्दगी खुबसूरत है छोटे छोटे सपने हो सपने वो अपने हो तो यारो क्या बात है दिल में उजाला हो खुद को संभाला हो तो यारो क्या बात है यही जीना है यही जीना है यही जीने की सूरत है जिन्दगी खुबसूरत है जिन्दगी खुबसूरत है जिन्दगी खुबसूरत है जिन्दगी खुबसूरत है यह बस रोको बस रोको ओ भाया ओ ओ यह बस जुहो को जाएगी जुहो जुहो जाएगी तुम्हें ठीक है बार अर्बार अश्पूरा हो जाएगी एक जुहो का टिकेट दे दो बैसाव तुम्हें पूछा नहीं हमारा अर्मान के हैं वैसे आपका क्यार मान है वह ऐसा है जी कि हमने अपने आपसे वादा किया है कि ब्या से पहले एक बार जूबी जरू देखेंगे हां आप कि आ मालूम क्या ओ उनका नाम नना सकते हैं है कि तुमक है ओर राजसेटान कभी सब्सक्राणा के लिए नहीं नहीं तो एचा हमारी जी राजसाने चार में लिए पर अच्छा एक हो गई जैपुर में, एक हुई जोदपुर और एक माउंट आबू तुम्हे मालूम है वो हमें कहां रखाएगा? नहीं, मुझे नहीं मालूम मुझे भी नहीं मालूम देखो जी, हमारे बारे में तो तुम नहीं इतना खुझान लिया है यंविर बतानी तुम्हें नाम किया है मेरा नाम है अमरभापबू। अबरबापू 152 आप आपको हमने सारी हवाइर के सार कराएंगे मगर आप अपने उन को क्या बथाएंगे कि मैं कौन हूं मैं एक्टर हूं और फिल्मों में काम भूर्णी आया हूं वो तो जी हम आपकी सूरत देखके जानगे थे हीरा लगते हैं हीरो मेरा स्टाप तो आ गया मैंने यहीं उत्र मैं अच्छा ओके बड़े खुशी हुई जी आपने मिलके बातना बड़े अच्छी कर जी शुक्रिया मुझे भी खुशी हुई जा हुँ अमर साब अमर साब टाटा जीप फिर मिलेंगे ओके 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 कि मस्तरअ म मैं बोलु में ज़ली ले आओ तो चाइशाने का हो जाने का समझे आहां काम इस्टी आकमनट प्लीज अरे हीरो आओ आओ dip मतब आओ सार्ण कि जल्दी लिए बिलकल अरे खड़े क्यों हो बैठो या मर्ब बैठो थैनक्यों सारी हूं जी आपने अब मैं जिस कहानी पर फिल्म बनाने जा रहा हूँ ना उसमें तुम एकदम फिट होते हूँ बस यू समझो कि तुम्हारे स्ट्रगल के दिन खतम हो गए हैं क्या आप सच कह रहें साइंट परसन सच बस ये बताओ कि तुम्हारे ऑपोजिट हिरोईन किसको ले जिसको चाहे ले मैं कौन होता हूँ अरे भाई तुम हमारे हीरो हो हाँ तुम्हारे सामने हीरोईन तो कोई बड़ी ही लेनी पड़ेगी लिकिन तुम बीच में कोई गड़बड मत कर देना जी गड़बड कैसी अरे भाई आज कल सेरियल्स की भरमार चल रही है जिसको देखो सेरियल में काम कर रहा है कहीं तुमने ऐसा कर लिया तो मेरी तो करोड़ों की फिल्म मिटी हो जाएगी शाह सब मेरा सेरियल में काम करने का ना ही रादा है ना ही कभी होगा तो फिर ताय हो गया तुम हमारी फिल्म में काम कर रहे हो तुम कुछ फाइनेंस का इंतिजाम कर ल अपने पास ना सही अपने किसी यार दोस्ते ले लो और फिर शे महीने साल भर की तो बात है उसके बाद तो तुम करोड़ों में खेलोगे दे मारना उसके मूँ पर कि जी मुश्किल हुआ कि चलता हूं अरे चाहे तो पीते जाओ अरे मस्तराम कहा मर गया मैंने तुम से चाहे यल्दी लाने को कहा था नैनी ताल से खत आया है हुराद के कालिज से पताते हैं कि वो खेल कूद में बहुत तेज है हाँ पढ़ाए लिखाए में कुछ कम्जोर है खासकर हिसाब में कोई है आहराणी नहीं हम बलोच हिसाब किताब में हमेशा कच्च रही है में लो है जजगें विलादों हैं वारर कि जिया ढुटीज दो हमें एक हमें जाटो करेंग। लड़की लोगा किला इंदर अलाओट नहीं है सलाम चाब सलाम चाब excuse me yes क्या मैं आपके साथ अंदर जा सकती हूं आयम सॉरी मेरे पास पैसे नहीं है इसलिए अवार यूट बाइब यार कुछे बताएगा उस लड़की ने मेरे साथ ने साथ क्यों किया तुमने अभी ही आपे निया काम शुरू किया है इसलिए हां के रूल्स और रेगुलेशन्स तुम नहीं जानते हैं इस बार में बहुत चापे बढ़ चुके हैं हां और मैरेजमेंट ने रूल बनाया है कि यहां पर कोई भी लड़की अखेले एंट्री नहीं कर सकती हैं अच्छा इसलिए तो यह लड़किया हमारी तुमारी मदद लेती हैं इंटर करने के लिए और मर्द लोग वो इनका प्यार खरीदते हैं अपनी प्यास बुझाने के लिए जो प्यार खरीद और बेचा जा सके उससे प्यास बुझती नहीं और भड़क उठती है तुम जिस प्यार के बात करें वो मिलता का हैं उससे आखों से नहीं दिल से ढूड़ा जाता है कोई दिल पर है कोई जाने जाँ है जिसे दिल ढूड़ता है वो कहां है कहां है कहां है पुली ुली ँली खुली आ ए मोई तानी कोला जुली्रे उली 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 पुरिया मुई तानी गोला जुली ने इश्क किया तो जाना जाना इश्क किया तो जाना रे इश्क किया तो जाना जाना इश्क किया तो जाना इश्क किया तो जाना इश्क किया तो जाना जाना इश्क किया तो जाना इश्क किया तो जाना जाना कोई चेहरा हो आखो में तो फिर ऐसा लगता है सामने जो भी आता है वो उसके जैसा लगता है प्यार की मूरत कोई नहीं है अंजाना कोई नहीं है अंजाना इश्क इश्क गिया तो जाना इश्क किया तो जाना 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 दिल का मौसम क्यार की बोथल दिलदारी का पैमाना अलग अलग है पीने वाले एक है लेकिन मैं खाना इश्क किया तो जाना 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 इश्क किया तो जाना दिल का मौसम क्यार की बोथल दिलदारी का पैमाना अलग अलग है पीने वाले एक है लेकिन मैं खाना हरा गुलाबी नीला पीला चाहत का हर रंग नशीला मस्ती में हर मस्ताना इश्क किया तो जाना जाना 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 कि अध्यभी तनी झालिक टुर्टे खिर्च कि गुरेट ना है भाव लाव तुम शायद इस सोच में पड़े हो के पहले मुझ से मिले हो या नहीं मिले है क्या जी नहीं अमर सहब तो आपको मेरा नाम कैसे पता चला क्योंकि तुमने शालु को अपना नाम बताया था शालु जो राजस्तान से आय थी समंदर देखने शाली से पहले और तुम? मैं भी शालु हूँ जिसकी हर रात शादी होती है शराब पीती है, सिगरेट पीती है और उस भोली भाली लड़की से बिलकुल अलग है तुम ये कह रही हूँ के शालु नाम की दो लड़की है? नहीं, मैं ये कह रहे हूँ के ऐसी दस बारा शालु है और इनकी तादात बढ़ने वाली है मेरी समझ में तो कुछ नहीं आ रहा फिल्में देखते हो? तुम्हारी फेवरेट फिल्म कौनसी है? देवदास, मैंने सोला बार देखी है और हर बार रोया हूँ जब तुम्हें मालूम है कि एक्टर आक्टिंग कर रहा है और हर चीज़ बनावटी है, तो क्यों रोया? मुझे हर बार धाई गंटे के लिए हकीकत का अगमान हुआ बस ऐसा ही होता है मेरे साथ जब मैं अपने खायशों को अपने उपर ओड लेती हूँ ना तो जूट सच का रूप ले लेता है उसमें मेरा विश्वास जाग उठता है मैं उसके साथ हसती हूँ उसी के साथ रोती हूँ जूट नहीं बोला था मैंने तुमसे इस तरह मुझे वो मिल जाता है जो मेरे नसीब में नहीं है काश तुमारी तरह हम सब में सबने साकार करने की यह शक्ती होती तो जिन्दगी खुबसूरत हो जाते जिन्दगी खुबसूरत है जिन्दगी खुब्सूरत है यह पलकॉन खाएगा जमीला आजा आजा जल्दी से मेरे हाथ से ले ले एज जो बार आजा जा जमीला आजा जमीला trze जमीला म हईव अजर जमीला मिस शालू कि यह दवाइयां लिके दे रहा हूं इनको बाजार सा खरीद लेना मिस शालू मैसे मेरी एक बात मानेंगे आप जी शराब तुम्हारे लिए जहर है तुम्हारे लीवर जवाब दे चुका है प्योगी तो मर जाओगी बटे शाब आपने डल जन में डाल डिया मुझे is ili शराब पीती ओं तो मरती नहीं पीती हुँ घृब पृज़त साब कि इस प्रोफेशन में हूं उसमें मुझे मेंने क्लायंट्स के साथ शराब पर देले जैसा तो आप जैसा वे और वक इस यसा तो हम देकी आप अपने क्लाइन के शरीर का इलाज करते हैं और मैं जिन लोगों को अपने जीवन में सुख नहीं मिलता उन्हें सुख देती हो गरों के बाहर आप आप है और मैं मैं हूँ नारी पानी साथ तेक्स नारी नारीit अरे अरे शुका करें अरे अरे इघ्ए बार को सुख चुख दो चाहरे हो थार कि पूछ सकता हूं इस बत तमीजी से मुझे यहां लाने का मतलब क्या है मेरे आद्मियों ने तुम्हें बताया नहीं क्या ये जानवर तो शायद इनसान की बोली बोलना नहीं जानते आप ही बता दीजी मेरा कसूर क्या है कसूर नहीं तुम्हारे उपर अल्लाह की नजरे करम है तुम्हारे गले में जादू है इसलिए तुम्हें यहां पर गाने के लिए लाया किया है मुझे इस तरह गाने लिए मुझबूर नहीं किया जा सकता हम तुम्हें मुँ मांगी की मत देंगे फनकार बाजार में रख़ी कोई विकाओ चीज नहीं जिसका जो चाहे दम लगा ले मैं जा रहा हूँ मेरी मर्जी से आए हो मेरी ही मर्जी से जाओगे कि छोड़ों से चोड़ों से चोड़ों जाए देरसल मैं एक अनपड़ जाहिल इंसान हूँ मैं नहीं जानता कि एक फनकार से कुफ्तगू कैसे करनी चाहिए मैरे जिन्दगी में कभी किसी जब कुछ मांगा नहीं है सिर्फ जीना है इसलिए मांगना नहीं जानता लेकिन आज पहली बार एक बाप होने के नादे में तुम्हारे आगे हाथ पहला रहा हूँ दरसल मेरी एक बेटी है उसका नाम है जमीला आट बरस की है वो लेकिन लेकिन उसके दिमाग यहालत एक बरस के बच्चे की है शायद तुम्हारा हसाथ बागर उसके दिमाग यहालत सुधर जाए तुम बुरा मत मान लेकिन उसकी एवज में तुनिया की कोई भी खुशी जिसे पैसा खरीच सकता है तुम्हारी नजर कर सकता हूँ इसे एक बेबस बाप की पुकार समझना कहा है आपकी बेटी यह है ई 3 जपी जवीलबी टेखो तो कौन आया है जो जोटे सपने हो तो यारो क्या बाथ है तिल में उजाला हो खुद को समभा राष। तो यारो क्या बाथ है भो वाले अंकुर वो यही जीने की सूरत है जिंदगी खुबसूरत है चोटे चोटे सपने जिंदगी खुबसूरत है जिंदगी खुबसूरत है हुआ मैं असली हुँ को वह सर्फ मेरी परचाई है मैं हमार अंकल को मुझे छुकर देखो देखो छोगे ती। मुझसे बात करऊ ना पड़ना पड़ कर तु कितना रोती थी मैंうんrust अगर तो मुझसे बात महीं करेगी तो मैं चला चला जाओंगा कभी नहीं आउंग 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 हमारी बेटी की आँख में आसु हमारी बेटी जमीला रोने के लिए नहीं पैदा हुई मुस्कुराने के लिए हसने के लिए इस दुनिया में आई है जानती हूं इस भरी बड़ी दुनिया में तुम जैसा दूसरा कोई नहीं भगवान की इस कायनात का केंद्र सिर्फ तुम हो और हर शय पे तुमारा हक है रोना नहीं आ, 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 आ गीत धुम सुर्सरगम सब तेरे लिये है已經 गीत धुन सुरसर गम सब तेरे लिए है ये दुनिया ये गुल गुल शन सब तेरे लिए है जुमती ये हवा दिल शीर रागनी ये घटा ये विजा चाद की चादनी सब तेरे लिए है हो गीत धुन सुरसर गम सब तेरे लिए है ये दुनिया ये गुल गुल शन सब तेरे लिए है रंग पिरंगी ये धरती है प्यार बड़ा हमसे करती है सरती गर्मी और बहारे रंजिन सावन की फुआरे चार है मौसम और ये चार हो तेरे लिए है गीत धुन सुरसर गम सब तेरे लिए है कर दो कर दो अब्सक्षार है कि अपने भेस को बदले पत्ते सूख के गिर जाते हैं कि अपने भेस को बदले पत्ते सूख के गिर जाते हैं फिर से उन उचे बेड़ों पे हरे हरे पत्ते आते हैं ये खुदरत के रंग नियारे तेरे लिए हैं गीत धुम सुर सरगम सब तेरे लिए हैं ये दुनिया ये गुल गुल शन सब तेरे लिए हैं जुमती ये हवा दिल शीरागनी ये घटा ये विजा चांद की चांदनी सब तेरे लिए हैं हो गीत धुम सुर सरगम सब तेरे लिए हैं ये दुनिया ये गुल गुल शन सब तेरे लिए हैं ये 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 लगता है जैसे कोई नना फरिष्टा सुरह हो इतना खुश मैंने से पहले कभी नहीं दिखा इतना खुश मैं भी पहले कभी नहीं हुआ रहने वाली कहां के हो? मुंबई का रहे हैं उन्ज जम्मी पल्ली पोस्ट आफिस मुलापुर जिलाल उधियाना पंजाब खाना बना लेती हो? केड़ी ओरत खाना ने बना सकती वो किसकाम भी? मैं तेप पंजाबी, गुजराती, चनीज, कांटिनेंटल साब किसम दा खाना बना लेनी आहां अच्छा पागार क्या लोगी? पहले एक महिना काम कराके देख लो फिर जो पगार तेह करोगे मैंनों मन्जूर होएगी ठीक है, डॉलात राम जी साब इसे किचन दिखा दो जी चलो आच्छा जी आज शालू नदर नहीं आ रहे है शालू? फिर किसी देवी देवता की आत्मा समा गई होगी उसमें पैसे खत्म होंगे तो शराफत का भूर भी उतर जाएगा लॉट आएगे अपने दंदे पर मुराद बेटे पढ़ने लिखने से आत्मी कायर बन जाता है तेरी भाब दादा बहुत बहुत ओर थे तुझे उन्चा इसा बनना है अपने इन हाथों को फॉलात के हाथ बनाना है मेरा भी आज कर पढ़ाई लिखाई में कहा मन लगता है मिजान जब देखो प्रैक्टिस में लगा रहता हूं चाहे वो बॉक्सिंग कराटे या कुंग्फू तब तो तु मेरा कर्ज जरूर चुकाएगा कर्ज कैसा कर्ज अमी जान अभी नहीं सही वक्त आने पर बताऊंगी मुराद अरे मुराद मिया कहां हो अरे शकीला अब तो इस अपने हाथ से काना किलाना बंद कर तेरा मुराद अब छोटा नहीं रहा बढ़ा हो गया है बहुत जल्द अपने मामुजान की जगह समालेगा बलोचों का नाम रोशन करेगा क्यों बेटा अच्छा अब जल्दी कर तेरी गाड़ी का वक्त हो गया राइवर इंतजार कर रहा है अरे रफीक मिया अपना ख्याल रखिये गामी अल्ला ने कर दानो बेटी अ अ अ अ कर देख रहा हूं अमर आजकल बहुत खिले खिले से रहते हो कहीं दिल तो नहीं लगा लिया हां लगतो गया है मगर ऐसा नहीं जैसा आप समझते हैं एक बच्छी है जमीला लगता है पिछले जन्द में वह मेरी बेटी रही होगी बिल्कुल अपनी सी लगती है अपना समझती है अच्छा किसकी बेटी है आपने गुल बुलुच का नाम तो सुना होगा कौन वह अंडर वर्ल्ड का डॉन सुना है बहुत जालिम और खतरनाक है मुझी दो विचारा बहुत सीधा साथा सालगता है लेकिन आपने नहीं बताया कि आपकी सेथ का क्या राज है घर के साथ साथ आप भी कुछ बदले बदले नजर आते हैं यार एक नहीं नौकरानी मिल गई है काम करते करते ठकती ही नहीं तौलत राम को तो बिलकुल निकमा कर दिया है उसने कमाल का खाना बनाती है आज किसी दिन अच्छे ये बताइए चाय कैसी बनाती है मुंबई में उससे बढ़िया चाय कोई नहीं बना सकता पीकर देख लो शालू अरे देखा कमाल कैसे चाय लेकर पहले से तेयार कड़ी है तुम जानते हो इसे इसे नहीं एक और लड़की है शालू नाम की उससे जानता वो देखने में भी ऐसी एक है हाँ कुछ-कुछ मगर नसीब दोनों का अलग-लग है मतलब मतलब वो बहुत अमीर है हवेलियां गाडियां हीरे जोहरात से लदी हूँ उसकी तो साथ-पुष्टों को काम करने की ज़रूरती नहीं अच्छा कि वाकई ऐसी अच्छी चाइमाने जिन्दगी में नहीं पी पता नहीं कितने दिन टिकेगी लेकिन एक बात तैय है जिससे विशादी करेगी उसकी जिन्दगी स्वर्ख बना देगी कुछ फूल रेग स्थान में खिलकर ही मुझा जाते हैं ऐसा क्यों कहते हो डिवान-साब हम भगवान ऐसे फूल क्खिलाता ही अविम ये तो फूल को पूछना चाहिए बगम से कि उसे रेगिस्थान में क्यों गारता है ये भी बूचना चाहिए खरकात चिराग है अग कित्चू तो मुझे मार ही डाला था अच्छा होता तो ता चश्म कहीं कि एक ही शहर में हम दोनों रहते हैं और सालों साल मुलाकात नहीं होती करेंदा तो मैं किसी काम से जा रहा था तूम कहीं नहीं जा रहे हो तूम मेरे साथ आ रहे हो चलो प्रीज कित्टू फिर कभी साहिए नथिंग डूइंग इतनी मुश्किल से तो हात लगे हो मैं कोई तीतर बठेर नहीं हूँ इंसान हूँ जो भी हो जुब चाप गाड़ी मे बैच जाओ, नहीं तो डादी से कह दूगी, कि मेरी शादी से पहले तुम मुझसे इश्ग करते थे फिर तो बैचना ही पड़ेगा अब आए ना रास्ते के तुम भी पस्किया प्रकाश देखो तो का ना है वह देखने में तो आदम का बेटा लगता है लेकिन आखे तो तेकी रखता है अचानक फेर लेता है देखूं वह मैं तो जोहरी हूं हीरे परक ना जानता हूं कि यह तो हीरा है तुम मुझसे पूछ से थे ना कि कभी किसी को मुझसे प्यार हुआ है या नहीं तो यह हजरत हीरालाल मुझसे प्यार करते थे इस में अजीब बात क्या है तुम होई इतनी प्यारी तुम पर तो कई मरते होंगे वाट इस इंपोर्टेंट इस तुम किससे प्यार करती थी मैं भी इसी से प्यार करती थी तो फिर तुम दुने शाधिक नहीं की यह मेरे डाड़ी के दोस्त है और इनका ख्याल था कि मुझसे प्यार करके यह मेरे डाड़ी के साथ उश्वास खात कर रहे हैं यूनौ बैक स्टाबिंग अजब पहें चाते हैं हिंदुस्तान में आज भ और फिर इस पर इल्जाम लगा देती कि इसने तुम्हारा रेप किया है फिर तो हिराला जी को तुमसे शारी करनी पड़ती देखिये मेरा नम हिराला नहीं अमर है और बाकी की जो प्रेम कहानी वाली बात है कि तुने मुझे परेशान करने के लिए घड़ी है प्रिलाक्स तुम तो खिर्गे जबन लेट सव दूक्त इन क्या लोगह है वाड़का भी है एक्चुली में सर मैं विर थो भी सिकते हो जो प्रापलम क्या काम करते हो जी का यह कहते है और आक्टिंग करते हैं तब कोई मुझस एक्टिंग करवाता ही नहीं डाइमंड बिजनस में मिस्टर कुठारी मेरे पार्टनर है वो फिल्में भी फाइनस करते हैं अगर तीस तिन तक तुम मेरी खुशामत करो और रोज मेरे साथ ट्रिंक पियो तो मैं तुमारी सिफारिश कर सकता हूं ठीक है डे वन हो जाए शेर्स चेर्स हे वाट बाउद मी तुम जैसी लड़की को शराब नहीं पीने चाहिए हां सर्फ होटों से लगानी चाहिए कि गला सुक रहा है एक नोट आंख मुझे भी मिलेगी तुमने तो आते ही सब का मन मो लिया है लयादे के साभी तो है कल्ये तो फिर ये सब कौन है सब मतलब आने जाने वाले महमान सब बहुत आरीफ करते हैं तुम्हारे और फिर मैं भी तो मेरा भी दिल तुमने मो लिया है शालू अच्छा को हल्ले तक तु दिल समाल के रक्या थी है हरे मैं तू बिग गया बिना मोलस होलकर समझें मेरी दानी ऊए सब समझ दिया चल पूटियां से चल बीडी पीती है शाराब पीती है अब ये सदीज अवित्य का नाटक चोड़ दूभी तो पीडी मितैस शाराब लूँ तो नहीं समझेगा नहीं का विफ दूने समझेगा कॉनसी फिलम जल्दी खथम हो गई तू नहीं समझेगा हुँ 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 ही प्रिष प्रिष टेंस तुप्रिया खिटिए तु को भी अगाट मिनन प्रॉब के लिगिंद्ट दो को्टिय पाट्वी प्लीज, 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 क्या हुआ, इतनी जल्दीवा पे स्लोट आई, फिल्म चाहे कि इतनी भी लंबी हो, उसे खतम तो होना ही होता है, पर दिवान साब तो अच्छी आदमी है, वह बहुत खुश्च थे, और तुम भी कुश्च थे, और तुम कुछ लगती थी, ये शो कुछ दिन असानी से अच्छा चल सकता था, तुमने कभी ऐसे कोई गुलाब देखा है, जिसके साथ कोई काटा ना हो, अच्छा, तुम्हारा अगला वतार क्या होगा, अभी सोचा नहीं, सोचोंगी तो बता दूंगी, वैसे तुम मेरी सोच में ये शुक्रिया, जिस दिन तुम अपनी सोच मेरे साथ बाटने लगोगी ना, इस शुक्रिया की ज़रूरत में तुम्हे रहेगी, ना मुझे, अच्छा, चलते हूं, बाए, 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 आख, और होट देखो होट किधर, होट, होट, हाँ, और नाख देखो, नाख, ना हाँ, अरे, अमर अंगल आए हैं भई, अमर अंगल, क्या लें अमर, बिल्कुल खैरियत से हुँ, क्या बात है, जमीला की पढ़ाई का जिमा अपने ले लिया क्या? अरे भाई मैं जाहिल क्या बढ़ाऊंगा इसे इसकी पढ़ाई के लिए मैंने एक मास्टर नहीं रखी छे महीने हो गए हैं इसको छे हर्फ नहीं सिखा पाई है ऐसा अगर लगा रहा तो अंग्रेजी का पूरा काइदा याद करने में इसको आयाद लग जाएगी अगर सबक को दिल्चस पना जाए तो बच्चे जल्दी सीखते हैं लेकिन इस तरह कि किसी मास्टर को जानते हो मैं जानता तो हूं लेकिन शाहिद आप उसकी फीस नहीं दे पाएंगे क्या मांगता है वो आपकी जान मैं समझे नहीं जामीला आपकी जान ही तो है अच्छा मैं भी तो जानू ऐसा कौन शक्स है जो मुझसे जादा मेरी जमीला को पसंद करता है है कम ज्यादा को तो मुझे मालम नहीं मगर बंदा आपके सामने है तुम फ्रीस मंदूर है कौन है ये तो मैं ऐसा नजर आता हूं मगर देखो आप ऐसी लगती है देखो भाई बलोच साब आइससा जमीला की पड़ाई का जिन्मा मेरा इंठालाह कि अ कर दो नहीं है यह मैं आपके जाब जो आपके जो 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 वण टू थी फोर जंगल में आचा मोर वाईट शिख सैवन एट चूह आगे पीछे कैड 1, 2, 3, 4, जंगल में नाचा मोर 5, 6, 7, 8, चुहा आगे पीछे कैट रैट माने चुहा, कैट माने बिली चुहे नेरी पोगल, खाय सीदा पहुचा दिली 1, 2, 3, 4, जंगल में नाचा मोर 5, 6, 7, 8, चुहा आगे पीछे कैट आपीछ, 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 आपीछ मुझे बचालो, दिल्ली वालो मुझे बचालो, दिल्ली वालो बिल्ली को हत्ड़ियां डालो बिल्ली मौसी आ जाएगी जट से मुझे को खा जाएगी चुहे बिल्ली का ये खेल बिल्ली को तो हो गई जेल बोली मेरी मुनिया रानी कैसी लगी यह तुझे कहानी सलाम साब अरे क्या बात है आज लाखन क्यों नहीं आया ताहो जी बिमार है इसलिए उन्होंने मुझे भेजा है अच्छा जा अंकल एक स्टोडियोर प्लीज अच्छा सुनो पीफर एपल पीफर ब्वाय कासे कच्छुआ और खासे? नहीं पचा खरगोश कच्छुए और खरगोश में एक दिन शर्त लगी कच्छुए और खरगोश में एक दिन शर्त लगी दोनों ने एक रेस की थानी ये कहती थी मेरी नानी मटक मटक के खरगोष चल और धीरे धीरे कच्छुआ खरगोष निकल गया आगे और पीछे रह गया कच्छुआ दूर बहुत खरगोष पहुंचा इतने में फिर उसने सोचा कच्छुए से तो मैं आगे हूँ क्यों ना थोड़ा सुस्ता लो एसे गहरी नीद वा सोया नीद में पगला ऐसा खोया वह भागा जब तक जागे निकल गया वक चुआ आगे रहा इसे खरगोष पर नुन इसे र कोगोष देवन हर पीछी खरगो जाके पता करो किसकी कोता ही के वजे से यहां तक पहुचा है जओ पिछ नहीं वाँ पेटा ये देखो इस तरह मुश्कुरा रहे हैं यह रोज की बात है वही हमारे लिए यह रोजमर्रा की ही बात है जिस तरह की जिन्दगी हम जीते हैं, उसमें मौत ऐसे ही आचानक आती है. इसलिए मौत से हम नहीं डरते. मौत से तो मैं भी नहीं डरता, लेकिन अपनी जिन्दगी में पहली बार मौत इतनी करीब से देखी है, मैं तो दहल गया हूँ. मेरी जान मेरी चमीला में गैद है इसे कुछ हो गया तो आप इस तरह की जंदकी छोड़ भी तो सकते हैं बहुत देर हो चुकी हमर शेर की सवारी करने वाला शेर से उतर जाए तो शेर उसे यकीनन खा जाएगा पचानता हूं कि एक नए एक दिन में ऐसी ही मौत बरूँगा लेकिन एक ही फिक्र मुझे सब्दाती है कि फिरे बाद जमीला को कौन खया रखेगा गुलबलोज साब जमीला मेरी बेटी जैसी नहीं मेरी बेटी है आज से मैं बादा करता हूं अपनी जिंदगी की आखरी सांस तक इसकी इखाद़त करूगा आफरी मेरी जाती पर पड़ा हुआ पत्था राट गया फिरे अल्ला है ये सिंदगी तेरी आमानत है इसे चम चाहे लोटा ले और शिकायत नहीं करूँगा हलो हलो मैं हीरलाल जी से बात कर सकता हूं रॉंग नंबर फोन बंग कर दिया है एक बढ़ार करो हुआ है हलो क्या मैं तोता चश्म से बात कर सकता हूं है प्राकाश बोल रहा हूं प्रकाश बोल रहा हूं प्रकाश कैसे याद किया सभेरे सभेरे क्यों अपना वादा भूल गए रोज शाम को मेरे साथ ट्रिक लेनी है और मसका भी लगाना है मसका कमाने के लिए मुझे बार में नौकरी करनी पड़ती है हर रात तुमका हो तो दिन में ड्रिंक पे साथ दे सकता हूं दिन में अगर हम दोने दिन में पीना शुरू किया ना तो किट्व हम दोनों को गर से बार निकाल देगी लेकिन आज तुम आज रात का खाना वो खुद बनाएगी और अच्छा है बुरा आदमी चाहिए ने तारीप करने के लिए को अच्छा मिलते हैं आज आज आमको ओके बाई ओके बाई फो यू कुधरी हुँ यह यह थैक्स हमर एक अच्छा सिंगर है अच्छा एक्टर है वट इस मोग अच्छा दोस्त है अच्छा इंसान है मेरे घर की रॉनक मेरे कारोबार की काम्याभी सब इसी की देन है मैं चाहता हूं कि इसका फिल्म करियर आप ही से शुरू किया जाए मेरे दो-teeन फिल्म में नैर कंपलिशन है जैसे ही पैसे चुट और उसके बाद आपर के लियग मुजिकल शुरू कर देते हैं Thank you sir Hey! Cheers to that! Cheers! Wonderful! Cheers! Thank you! Cheers to the future star! Cheers! Thank you sir! Kutari! Thanks! I was great! Lifty! Lifty! पाई शालूद वाइ यू हाई शालूद अजा अकेली हो इसकृतण कोई सतही नहीं मिलाची जो साथ देदे से भाई साथी बन जाता है एक ड्रिंक लोगे नहीं I don't think so कभी-कभी तो पी लेते हो हाँ कभी-कभी अच्छा मुझे शायद इसलिए इंकार कर रहे हो क्योंकि मेरी कमाई हरामकी है नहीं नहीं मैंने ऐसा नहीं सोचा था लेकिन अगर तुम ऐसा समझती हो के मैं सा सोचता हूं तो मैं एक ड्रिंक जूर लोगा राजित येस वन वोड्का विद औरेंज उस ओके शालू की अकाउंट में योर्ड्रेक शालू मैं एक ट्रिंक और पी सकता हूं शालू तुम भी कभी सपने देखते हो और अंखे है तो सफने भी देखेंगी क्या है तुम्हारा सपना मैं भीड से बहुत उपरुफटना चाहता हूं, बहुत दौलत और शहरत कवाना चाहता हूं, लेकिन अमाई टांस मेरा सपना है, मैं एक बहुत बड़ा फिल्म स्टार हूं, दुनिया के कोने कोने में मेरे फैंस हैं, जहां भी जाता हूं, लोग आर्टोग्राफ लेने के लि मैं जानता हूं, मेरा सपना जरूर पूरा हो गया, वैसे ही जैसे रात के बाद देन निकलता है, मेरा सपना तो तुम्हारे सपने से बिल्कुल उल्टा है, क्या है आपका सपना है? मैं, मैं भीड में शामिल होना चाहती हूं, एक मामुली बत्ती बनना चाहती हूं, दूर किसी हिल स्टेशन पर मेरा एक छोटा सा गर है, जहां सवेरे, पहावडों की चोटियों पर बाद मेरा जानती हूं, जानती हूं मेरे लिए ऐसा सपना देखना भी पागल्पन है नहीं ऐसी बात नहीं जैसे घर की कल्पना तुम कर रही हो वो तो मैं पीछे छोड़ाया हूं कि दूर हमाचल में मेरा गाउं है और तुम्हारे सपने को तो चुटकी बजा कर साकार किया सकता है बस इस नाटिंग में तुम्हें पतनी का और मुझे पती का रोल करना होगा तुम रोल करोगी क्यों तुम आए दिन कभी रानी बनती हो कभी बिकारन तुम एक्टर होते तो कब से मैं तुम्हें सौप चुगा हूं यहां मर्जी आए ले जाओ वैसे अच्छा होगा इस बहाने वो अपने नए घर को भी देख लेगी हां एक तरह से आप जमीला मुझे सौप रहें अच्छा होगा अगर आप मेरे बारे में भी कुछ जान ले मैं जानता हूं क्योंकि हमारा अमर तारश पत्थर है जिसे छू लेता है सोना बन जाता है अच्छा अमर मैं तुम्हारे सफरकार इंतजाम करूँ नहीं वह मैं कर लूँगा हम कुछ दिन बाद लौटेंगे अब इजाज़त इजाज़त आओ बिटी आओ अपना खयाल रखना अच्छा औ महमद हुकुम बाइजान तुम साय की तरहें लोगों के साथ रहोगे इनकी हफासत के लिए जी लेकिन याद रखना इन्हें खबर नहीं होनी चाहिए जी है वाजान चाहो खुदाफिस लिए आओ को नहीं होता हो अकान को बाइज़ कर लिए है चलो श्रम प्रटी रखना तुमेप म् लगemitismम लिए और चलो राजू निगाले चल आपके तुस्टे कुपाला मार गया तो कि लिशाल सब ठीक हो नियेगा क्या ठीक हो जाएगा चाचा मौसम बदलता जा रहा है कैसे हो मौशी राम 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 रहे अमर ठीक हो अरे अमर कैसा है तू कैसा है या मैं बिल्कुल ठीक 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 हो जी तेरो बेटा बेटो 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 लाओ देदो क्या रहे अमर बहुता बहुत सुन्दर है कि एक बात बताओ या राम पूरी दुनिया के लोग इन पाड़ों में रहने आते हैं तू अपना घर बार केती बाड़ी छोड़कर मुंबई की गर्मी में क्यों सड़ रहा है मेरे मन की मुराद तो वहीं पूरी हो सकती है और जिनको लगन लग जाए फिर गर्मी सर्दी कहां देखते हैं आओ बच्यों आओ बहू इनकी नहीं नहीं शादी हुए इनको आशिरवाद दे जैसे भगवान ने तुम्हारी गोधारी बरी किये इनकी दुपरे पाउंचे अरे कोई बाद ने यह इनको देदो अच्छा ना नहीं करते शगुने लेलो चले शालो चलो बीटा अच्छा जाटा जीते रहो सामान सामान वेले आखार अच्यों चलो घर जाओ बच्चों यहां पर बैटां अच्छा अमर थैंक्स वेर मच दलीप यह यह घर तो बिल्कुल भई है जैसा मैंने सोचा था बहू तो भी बिल्कुल वही है जैसा मैंने सोचा था पहलागो मौसी जुग जुग जी हो बेटा दूदो नहाओ फूतो फलो अब इस घर को अबाद रखना मैंने तुम्हारी पसंद का खाना पका रखा है मुहां धोके खालो ना चिठी लिखी ना तार भेजी मौसी तुम्हें कैसे पता चल गया कि मैं आ रहा हूं दिल को दिल हा हैं तुम्हें सारे गाउं को पहले सेहिं बताके रखा था कि मैं तुम्हारी बीवी हूं हां बताने की दरौरत क्या है सब कुछ तो तुम्हारी मांग सिंदूर बता रहा है और रही सही कसर हमारी जमीला ने पूरी कर टीजों जने Mal iam हम तुम्हारे मामी डैडी है या नहीं है शालू तुम सच मुझे पुझे अपना पाती समझ रही हो ना समझ तो रही हूँ पर कहीं यह भी जानती हूँ के हो नहीं मोचे तो ऐसा लगता है यह सब कुछ साच है पर शायद नीद में हो रहा है जमीला सो गई हम भी सोजाएं बद्दी भुचादा हूँ हुआ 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 है क्या हुआ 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 है कि शालू हमारे पास कुछ शीतो देना है कि इन्हें जितना जाकर गुजारें अच्छा है कि सारी सिंदगी मैंने मर्दों की आखों में जांका है कि आखों की भाष अची तरह समझती हुआ है क्या क्या रही है मेरी आंके कुछ मांग रही है तो तुम्हारी आंके तुम्हारी सजनी से कुछ मांगती है तो क्या पहली बार में यहां कर देती है नहीं वो ना कर देती है कि मेरी सजनी बहुत शर्मिली होती है कि मैं तुम्हारी सजनी हूँ मैं शर्मिली हूँ और मैं दा कर रही हूँ सोज़ दोगा ही दोगा है यारा दिल का नावी आजा दो गर्ला करिये यारा दिल दारावे आजा दो गर्ला करिये आप पिला दे छावावे बावावे चपा के बावावे तन दिल दा आल सुनावावे चल इश्कुद पत्र परिये यारा दिल दारावे आजा दो गर्ला करिये यारा दिल दारावे आजा दो गर्ला करिये आप प्लादी छावावे, बावावा विच पाके बावावे, तैनु दिल दा हाल सुनावावे, चल इश्क दे पत्रे पढ़िये यारा दिल दारावे, आजादो गल्ला करिये पहले पहले प्यार की पहली गल सुन ले खिल गए है कलियां हर सु तू चुन ले खाब की तावीर के दिन जब आही गए जो न दोनों मिल तर एक सपना बुन ले दुनिया समझे या ना समझे दुनिया जाने या ना जाने ये इश्कदारों कवल लाए लग गया ते फिर क्यों डरिये यारा दिलदारा दे आजादो गल्ला करिये वीर ले ये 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 हाल मेरा मैं जानू मेरा रब जाने मिल गया मुझे सुखोन कैसे खब जाने दिल मेरा रह रह कर तुझ से कहता है रोखना दिल की बाते चाहे सब जाने मैं तेरी हो गई वे सजना तू मेरा हो गया वे सजना अब मुड के पीछे जो तकना दिल कहे जो क्यों ना करिये यारा दिल तारा वे आजा दो कल्ला करिये आने वाला कल पल पल मुझे दिखता है तेरा मेरा जनम जनम का रिष्टा है जो मन चाहत का मंदिर बन जाता है इस दुनिया में उसको फिर डर किसका है तेरा प्यार ही दौलत है मेरी तेरा प्यार ही शोरत है मेरी तू भी तो नुह पत है मेरी कल सुन ले मेरी अडिये यारा दिल्दार आवे आजादो गल्ला करिए नो दिल दाहा सुना वे चल इशकत पत्रे पड़िए यारा दिल दारावे आजा दो गल्ला करिये जमीला सो गहीं है अमर है हमारे पास कुछ यह दिन बाकी है उनमें जितना कम सो है अच्छा है तुम दूसरे कमरे में जाओ मैं जमीला कु चुला कि यतियो है सोमाज जाना है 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 झाल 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 कर दो जो तुम्हारी गौंकी गोरी, क्या कहके अपनी वर्जी बताती? चुपरेके क्या कुपरे के लॉपराहे लॉपराण में यॉपरे का प्रिया तोरी वर्जी बताती? क्या क्युतिक अपना है झाल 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 जमीला क्या हुआ जमीला पेटे क्या हुआ जमीला क्या हुआ मेरी बच्ची को जमीला जमीला अपने प्यार का बटवारा नहीं कर सकते क्या हुआ प्या हुआ जमीला वघो और वान। आप यही ठरी है, हम जी साम जमीला है, एरे कैसी है मेरी बेटी, मेरी याद आई तुझे, मुझा तो बहुत याद आई तेरी, मेरी बेटी ने आप लोगों को तंग तो नहीं किया ना, नहीं जमीला तो खुश्बू है, जिस जगा जाती है महक उठती है कि अमर्जाब यह कॉंट्रेट की कॉपी जो आप ची और मेरे बीच में होना है मैं चाहता हूं कि आप इसे साइन करने से पहले पढ़ लें क्योंकि मैं नहीं चाहता कि आप लोगों से कहते फिरें कि मैंने आपको जिंदगी बर के लिए गुलाम बना लिया आप मुझे जमीन से उठाकर आस्मान पर बिठा रहे हैं और मैं आपकी नियत पर शक्रूं यह हो नहीं सकता सर देखिए मैं बिजनेसमें हूं फिल्मों में मेरा करोडों का सरमाया लगा है मेरी काम्याबी का राज यह है कि मैं फिल्में अपनी सेहत के लिए बनाता हूं और आपको भी मैं अपने फायदे के लिए साइन कर रहा हूं मैंने तो अपने सेफगाड़ सख लिए आप मुझे मोटे तोर पर बता दीजे समें लिखा क्या है मैं आपको तीन फिल्मों के लिए हिरो साइन कर रहा हूं पहली फिल्म में आपको मिलेंगे 10 लाख, दूसरी में 20 लाख, और तीसरी में 30 लाख, और हाँ, साथ साल के लिए आपकी कमाई का 15% हिस्सा हमारा हो, एक बात और, जब तक तीनों फिल्में बन नहीं जाती, आप किसी और फिल्म, टीवी सीरियल ये म्यूजिक वीडियो में का अमर साभ, बिना पड़े, साइन करना बहुत बड़ी गलती, अगर आप पर भरोसा करना गलती है, तो मैं ये गुना सौ बार करने को तयार हूँ हमर साभ ये रहाप का सइन इमांट, थैक हूँ वरी मच्श थैक्यों ग्रैट्स थैक्यो ग्रैट्स थैक्यों क्यू प्रकाश ऑल थैस्ट अज आप इन्सित आज में पार्टी ले सकतें हाँ पार्टी तो अब हम देंगे चिर्स शालू जितने दिन भी हम हिमाचल में रहे तुमने शराब के कत्रे को भी निचुआ और आते ही वो एक और संसार था, एक और शालू थी, एक और तुम थे, एक और जनम था अब उस अब खतम हो गया, अब वही पुरानी शालू, पुराने लोग, वही पुरानी जिन्दगी, ए मिस्टर, मैंने इसे आज रात के लिए पांच हजार रुपे दिये हैं, आप मेरा वक्त और रुप्या दोनों बरबाद कर रहे हैं, यह लिजे साथ हजार रुपे, किसी और लड़की को ठोड़ी जी, इसका लेवर खराब हो चुका है, इसका लेवर खराब हो चुका है, इसका लेवर को चुका है, शीज नाट फिलिग वैल, चलो शालो, अश्घा फिलिग एं मेरी अचे रातों की थाक्त्म हुआ है? और अगले दिन, और उसके अगले दिन, आने वाली सारी राते खरीद लूगा, तुम्हारे पास है इतना पैसा, आने वाला है, मेरा सपना साकार हो चला है, तो मुझ ज़े सी लड़की पे क्यों बरुबाद करते हो, तुम्हें शराब से दूर रखने के लिए मैं बिकनी को भी दयार हूँ, तुम जानती हो, शराब तुमारे लिए जहर है, जिन्दगी भी मेरे लिए जहर ही है, ये अमरित भी बन सकती है, मुझे तरस की भीक में मिला हुआ अम्रित नहीं जाहिए यह अम्रित तरस का नहीं प्यार का है पागल हो गई हो क्या पागल हो गया तुम हारे प्यार में प्यार करता हो तुमसे शादी करोगे मुझसे बोलो शालू शादी करोगे मुझसे शालू बोलो शालू अदार काुए वादकाव फिर कभी शराब कुछ विए भी नहीं झाल, झाल, झाल. हाई, मेरे तोता चश्म, कैसे हो तुम, शालू, ये किटू है, किटू ये, शालू, मेरी मंगेतर, चलो, अच्छा हो, तुमने अपने लिए खुदी लड़की ढूनली, मेरी मेनद बच गई, शालू, तुम कुछ तर यहां बैठो, मेरे पती अमर से कुछ बात करना चाहते है बिस्नस के बारे में, चलो, प्रकाश तुम्हारी रहा देख रहा है, चलो, कौन है ये लड़की, कहां मिल गई तुम्हे, कब से जानते हैं, जो शादी करने के लिए तियार हो गए, इतने सवालों की टोकरी सामने रख दूगी, तो जवाब नहीं दे पाऊंगा, ओके, कहा कहां से उठा गिलायों से, सडक से, मतलब, स्ट्रीट वॉकर है ये, कॉल गल, पतिता, यही उसकी पहचान है, और यही उसका धंदा, मजाग कर रहे हो तुम, नहीं, मैं सीरिस हूं, उसका कोई सगा संबंदी है, अगर कोई है, तो मैंने जाने की दूरूरत नहीं समझी, तुम्हे कोई और लड़की नहीं मिली, बहुत मिली, मैं ऐसी कितनी शरीफ औरतों को जानता हूं, जिनके ख्यालों में हर रात एक नया मर्द होता है, और ऐसी कितनी ही पतिताओं को भी, जो हर रात एक नया मर्द के साथ होकर भी अंचुई है, तुम ही बताओ, शादी के लिए कैसी लड़की ठीक रहेगी, मेरा फैसला सुन लो, तुम ऐसी लड़की से शादी नहीं कर सकते, मैं उस लड़की से शादी नहीं करूंगा तो वह मर जाएगी, क्या मतलब, उसका जिगर खराब हो चुका है, शराब उसके लिए जहर है, मैं साथ होता हूं तो उसे श कितनी और तों से प्यार करते हूं, तुमने मेरे साथ भी जीने मनने की कसमे खाई थी, कसमे हम दोनों ने खाई थी, लेकिन सच तो यह है के, आज मैं भी जिन्दा हूं और तुम भी, प्रकाश से शादी करके, कच्ची उमर में लड़के लड़कियां कितनी ही रुमांटिक प्लीज, बीकमफटबल, थेंक यू, हाई, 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 प्रकाश, कैसे हो तुम, बिल्कुल ठीक थाई, बाहर एक बड़ी खूब लड़की बैठी हूई है, वो अमर की मंगेतर है, हो रियली, कंग्राइलेशन्स, मुझे तुमारी मंगेतर बड़ी पसंद आई, ही किटुम, मैं इसकी तरफ से मावी मंगता हूँ, किटुने गाली नहीं दी, सच का है, अब तुम ही समझाओ ना इसे, मेरी तो मान नहीं रहा है, अगर इसका दिल ऐसी वैसी लड़की पे आई गया है, तो शादी करने की क्या जरूरत है, ऐसे ही, किटु, अब तुम अमर की इंसल्ट कर रहे हो, वो क्या बच्चा है, अपना बुरा बला खुझ समझता है, अगर कोई कीचर में गिर जाए, तो उसका यह मतलम नहीं कि उसे सहारा नहीं दे जाए, उसे उठाय नहीं जाए, अमर मैं तुमारे साथ हूँ, यू अगर तुम भी इसे ठीक समझते हो, तो ठीक है, कर ले उसे शादी, चलो, कमान अमर, हाँ तो शालू, मैं यह कह रही थी, कि शादी के लिए शादी के जोड़ों की, और कुछ और चीज़ों की जुरूत पड़ेगी, और ये काम धमोर्तों का है, ये मर्तों कुछ नहीं समझते, तो तो तुमें काम करना, कल छीक ए शालू, आप चलें, हाँ, ओके बाए, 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 शालू, कल छीक एक बज़े, हाँ, ठीक है, चलो, अंदर क्या बाते हो रहे थी, तुम हरे बारे में पूछ रहे थी, तुम कौन हो, क्या करती हो, तुमने क्या कहा, मैंने सच-सच बता दिया, तुम्हें शर्म नहीं आई, नहीं तो, बुरे लगा, नहीं, अच्छा लगा, तुम पहले मर्द हो, जो मुझे शर्म की चीज नहीं समझते, पहले ना, मर्द मुझे सुवर की सुद्री कहते है, मेरे पैर चाटते, लेकिन, जब कोई पहचानवाला मिल जाता, तो मेरे बारे में जुटमूट की बाते बनाने लगते, कहते हैं कि मैं किसी उचे घराने की शरीफ लड़की हो, तुम पहले मर्द हो, जिसने बुरी लड़की को बुरी लड़की कहा, तुम बुरी लड़की नहीं हो, तुम बहुत अच्छी हो, कि अच्छी हो, तुम पहले हो, तुम अच्छी हो, तुम अच्छी हो, हमर साभ, हमारे पंडित ने साड़े ग्यारा बजे का महरत निकाला है, दिन में महरत, शाम को सेंटोर में पार्टी और उसके बाद पंदरा दिन की लगातार, शूटिंग. कुठारी साप, अगर आप बुरा ना माने तो मैं चाहता हूँ के हमारी फिल्म का महरत क्लैब एक स्पेशल चाहिल से दिलवाया जाए. यू में में अच्छी रिटार्टी अच्छी पबलिसीटी रहेगी. अगर ऐसे बच्चों के साथ नॉर्मल बिहेव किया जाए तो मेरा ख्याल है ये भी समाज का एक खास नंग बन सकते हैं. वाय नौट वाय नौट थैंक्यू सर एनिवे यहरा कार्ड थैंक्यू वरी मच्छ सर्ण होगे सब्सूंद प्रॉप प्रॉप हम हम है तो अच्छा सुनों एक बजने वाला है वो आती होंगी आईंथो ने या बिठा देना कहना मेम साभ नहाँ रही है आदे गंटे में तयार होंगी ओके मेडम कि अधिए कि अधिए मेम साभ तयार हो रही है अधा गंटा लगेगा अच्छा कि अधिए कि अधिए कि अधिए आई झाल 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 तुम दोनों तु आज शौप्यां पे जाने वाली थी ना? हाँ तो यह हुआ था तो शालू आई नहीं? आई तो थी लेकिन इससे पहले कि मेन आ के बाहर आदी वो विस्की की बॉटल खाली करके जा चुकी थी यहाँ मिल सकती है भगवान जाने किस वक्त उसके दिल में क्या समाए और वो कहा चल दे अरे सन्यास लेने के लिए वो हिमालय परवत पर भी जा सकती है किटू हम वो शराब की बोतल टेबल पर आए कैसे है मैंने रख वाई थी क्यों कि अमर को यह बताने के लिए कि शालू ने शराब पीना नहीं चोड़ा है कि तुम तो जानती हो कि शराब उसकी जान ले सकती है ऐसी ओरतों का जीना क्या और मरना क्या वाट कि तुम कैसी ओरत हो बहुत बुरी कि उसे बिल्कुल बदाश्ट नहीं हुआ कि जो जगा अमर के दिल में मेरे लिए थी वो शालू जैसी लड़की को मिले तुम क्या बेमर से प्यार करती हो तुम जानते हो और मेरा भगवान जानता है कि मेरे जीवन में तुम पहले और आकरी मर्द हो मैं तन की बात नी कर रहा हूं तुम्हारे मन की पूछ रहा हो हमान क्या अपने बस में होता है है कि सबमान्तारी से बताओ तुम्हारा मन क्या तुम्हारे बस में है अधि Weird हम सब मन के हाथों मजबूर हैμम अगर शालू को कुछ हो गया ना तो मैं तुम्हें कभी माफ नहीं परूँ तुम गए वम नहीं आंख ये नम नहीं तुम्हे वम नहीं आंख ये नम नहीं तुम्हे वम नहीं आंख ये नम नहीं नर्द गोगा दवाब कोई घंदम नहीं तुम्हे वम नहीं आंख ये नम नहीं हम सफर हमसे अब छोड़ दे उम्मीदे हम सफर हमसे अब छोड़ दे उम्मीदे साथ हम क्या देगे हमे अब दम नहीं करदगों का दवाब कोई गंदम नहीं तुमभय गं नहीं आख्य नम नहीं तुम से शुक्षबात मेरे यारे हम किस तरह तुम से शुक्षबा करे तुम तो तुम ही रहे हम अगर हम नहीं दर्द होगा दवाब कोई घंदम नहीं तुम गायम नहीं आँख रंग नहीं पान है दुनिया में जिसको सब कुछ निला पान गे दुनिया में जिसको सब कुछ मिला मुझको सब कुछ मिला बस मिले तुम नहीं दर्द होगा दवाब कोई घंदम नहीं तुम गायम नहीं आँख रंग नहीं तुम गायम नहीं तुम गायम नहीं दर्द गोगा दवाब कोई घंदम नहीं वे उंदाये वम नहीं, आंखे नम नहीं आ नो! करे सब्ची को? क्या हो बच्ची? मेटी क्या है लड़की की किस्मत अच्छी है ज्यादा चोट नहीं आई लेकिन इसका लीवर बिल्कुल खराब हो चुका है आपकी रिष्टे में कुछ लगती है? जी नहीं तो फिर मैं उसको डिस्चार्ज करता हूं या आप उसका इलाज करवाना चाहेंगे? दॉक्टर साब इंसानियत का तकाजा है कि उसका इलाज करवाया जाए जब तक वो ठीक नहीं हो जाती अब उसका इस इंटोर पेशेंट इलाज केजिए और जो भी भी लोगा मुझे भीजवा दीजिए चीक है एज यू विश पराद एक बात पूछो बेटा पूछो अमी क्या तुम्हें मुझे बाकिसाब के तरह पागल समझते हो नहीं मैं जानता हूं तुम्हें बहुत दुख उठाए हैं बहुत मुश्किलों का सामना किया है लेकिन तुचंता मत कर अब मेरी पड़ाई पूरी होगी है मैं लोटा है हूं मा अब मैं तेरे आराम का पूरा ख्याल रखूंगा मुझा आराम तो तभी मिल सकता है जब मेरे सीने में चौपिसों गंटे जलती हुए आग बुच्छा है बोलो अमी इस आग को बुचाने के लिए मैं कर सकता हूं तुम्हें उन पेराम कसायों से टकराना होगा लोग बहुत ताकत्वर हैं अमी आपका ये बेटा किसी से कम नहीं मैं अकेला हत्यारों से लिस सौ सो जवानों से लड़ सकता हूं ये जिस्प फॉलाद का जिस्म बन चुका है अमी जान लेकिन मैं कैसे यकीन कर लो अभी दिखिया दिखिया पीजब बनेश आप दिखियो अभी लो चीजब रहन अभी लो अभी अभ्व यह व्यो ध्यो जय व परप्ज़ भब एंचे दो, ऑफड़ औरन करोव सादेे ! झाल अब मुझे यगीन हुआ तुही अपने पाप के कातिलों से इंतकाम लेगा ठ्यान से सुन बेटा तू बलोचने युसुफ जई है युसुफ जई? लेकिन मुझे तो बदाया गया था कि वो हमारी खांदानी दुश्मन है सब बताती हो बात बात बुरानी है जब तो पैदा में नहीं हुआ था मैं और तेरा अपपा गुल ने तेरे कबीले के हर मर्द को मार डाला बस तू ही जिन्दा बचाए ये बात मैंने आज तक तुझे इसलिए चुपाए रखी क्योंकि तरती थी वो लोग तुझे बहुत साथ अतागत वरे बेटे तुझे तभी मेरे दूद का कर्स माफ होगा जब तुगुल बलोच और चमीला बलोच को मार डालेगा इंशालला आज उनके जिंदगी का आखरी दिन होगा कि अभरे चुझे बलोच निन के पो अचे सताथ मुझे लुक्त आधान माम जान आधान आधान तो आधान पर खुरदार कैसे हो अम इसे मिलिए तब इत कैसी होंगी बहते रहे हम और अपने बारे में क्या सोचा कालिश तो हो गया है वैसे में एक बात कहूं है है जाहता हूं कि तुम मेरी ही गद्दी समाल लो उम्र बहुत हो गई है बेटा और पलोचों को भी एक जवान रहनुमा की जरुमत है या तुमने कुछ और सोचा है सबसे पहले तो दुश्मनों का सफाय करने का सोचा है यह तो अच्छी बात है मुराद दुश्मनों से खबरदार रहना लंबी उम्र की जमानत है मेरा पहला दुश्मन मेरे बाप का कादिल है कौन गुल बलॉच बॉराद क्या पकते हो बग नहीं रहा हूं तुने मेरे बाप को बचने का मौका नहीं दिया तो गुल बलॉच लेगने एक मौका मैं तुझे जरूरू दूँगा तुझ जैसे बुजदिल का काम तुमाम करने के लिए मेरे खाली हाथ ही काफी है यूसुफ साही के बीच तुझे जंदा रखना ही मेरी खलती थी इतने परस में एक सबॉलिय को पाथ ता रहा जाओ जाओ मेरी नजरों के सामरे साड़ जाओ मेरी बहन के खादर में एक मौका तुझे हो अर दिता हूँ जाँ मेरी गदों के सामरे साड़ जाओ फेर आखरी वक्त आगया गीदर्द याद कर ले परे पीरा मुर्षद को ना मुराद आखिर तेरे बाप का गंदा खून जंगलाया मुर्द को झाल लेट! लेट! कुछ परफिसत्य हां! शेतान की अड़ाद! आजा बिजता हूं तुझे! अरे पापके पास राइट! अब तरी जुमी लखी बारी है अब तुम्य जुआ जुआ है अब तुम्य जुआ है कि अब अब कि अब कि यह अस्पताल है यह शराप पीना मना है और तुम्य आपने ले कोई दूसरे नाखने तूंडो शिस्टर शिस्टर प्लीज शिस्टर शिस्टर प्लीज और तुम्य जुआ है अब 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 अ युँ युआ युआ शालू, अबर को जाके काओ, कि कुल पलोच मारा गया, जबीला की जान हत्रे में है, उसे फरन बंबेई से बार बार ले जाओ, शालू. रेडी सब, रेडी, स्माइल, थांक्यू, हलो, हाई, थांक्स, लाइए, बारा साल की तपस्या का आज तुम्हें फल मिल रहा है, तुम खुश नहीं नजर आ रहे हैं, अमर, ये खुशी भी पूरी होगी होती, प्रकाश, अगराज शालू मेरे साथ होती, ना जाने कहां भाटक रही होगी, जमीरा बेटे, सामने देखो, हाँ, हाँ, हीरो, मैडम, हीरो जरूर ने आ लिया है, पर फिल्म बड़ी बना रहा, दस करोड का बजट है, इसलिए तनी बड़ी हिरो इंसाइन की है, पूरी फिल्म म्यूजिकल है, और हमारे गाने जो है, एस्क्यूज मी सर, एस्क्यूज मी, शो सर, कुठारी साब, अचाने केक अमर जन सियान पड़ी है, मुझे अभी इसी वक्त, वंमाई चोड़ के जाना पड़ेगा, अमर, ऐसी क्या बात हो गई, एक खुन हो गया है, और जमीला की जान खत्रे में, यह लड़की रिष्टे में तुम्हारी क्या लगती है, कुछ भी नहीं और सब कुछ, यह बच्ची, जिसका होना नहोना कोई माइने नहीं रखता, इसकी खादिर, इसकी खादिर तो मेरा करणोर उपैका नुक्सान कर दोगे, इस सेट, आर्टिस की डेट्स वेस्ट कर दोगे, खेर, मेरे नुक्सान की छोड़ो, तुम अपने बारे में सोचो, अपने केरियर के बारे में सोचो, अमर ऐसा सुनहरी मौका, लाखों करोडों में से एकाद को मिलता है, मोरत होगा, आज होगा, और उसके बाद लगातार पंदर दिन शूटिंग, बस इसके अलावा मैं और कुछ नहीं जानता, कुछारी साब, मैं मजबूर हूँ, वागल हो गया हो क्या, दिवाग खराब है तुम्हारा, अगर तुम्हारा यही अन्प्रोफेशनल एड़ी चूट रहा, तो इस फिल्म मिडर्स्ट्री में तुम्हें कोई एक्स्ट्रा के काम भी नहीं देगा, याद है वो कॉट्रेक् प्लीज, मैं इसे समझाती हूँ, नक्षमी को ठोकर नहीं मारते, बाराँ साल तक तुम ठोकरें खाते फिर रहे थे, और आज अब तुम्हारा दिन आया, तो तुम एक मेंटली रिटार्टर लड़की के लिए सब को छोड़ कर जाना चाहते हो, अमर प्लीज, बंगला, गा प्लीज, प्रकाश, तुम क्या कहते हो, किसी की मत सुनू, जो तुम्हारा जमीर कहता है, बस उसकी सुनू, अमर, एक तरफ तुम्हारे अर्मान है, सपने है, और सालों की कड़ी मेहनत है, और दूसरी तरफ ये बच्ची, सोच लो, प्रकाश, अपने गाड़ी से स्टेशन तक छोड़ देंगे, यारो, क्या बात है, तिल में खुजाला हूं, खुद को संभाला हो, तो यारो क्या बात है यही जीना है, यही जीना है, यही जीने की सूरत है जिन्दगी खुबसूरत है छोटे छोटे सपने हो सपने वो अपने हो तो यारो क्या बात है सुख अपना जो बाट दो जाके पलट आता है दुख का दुख हम क्यों करें बाटे घट जाता है जिन्दगी खुबसूरत है छोटे छोटे सपने हो सपने वो अपने हो तो यारो क्या बात है झाल झाल